नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का समीर पड़साला में आज के इस लेक्चर में हम लोग डिसकस करने वाले हैं एक बहुत ही प्यारी सी पोयम को जिसका नाम है A House, A Home ये पोयम जो लिखी गई है वो लोरिन M. Holley के द्वारा लिखी गई है अब इस पोयम के अंदर हम लोगों को क्या देखने के लिए मिलेगा क्या सीखने के लिए मिलेगा देखे बहुत ही खास चीज है वैसे तो बहुत चोटी चीज है लेकिन बहुत लोगों को इसका अभी भी मतलब नहीं पता होगा कि एक हाउस में और एक होम में क्या डिफरेंस होता है ये डिफरेंस हम लोगों को इस पोयम के अंदर देखने के लिए मिलेगा NCRT की जो बुक है क्लास 6 के सिलेवस में जो लगी हुई है उसके अंदर इस पोयम को रखा गया है इसके अलावा KBS TGT में भी इस पोयम को रखा गया है इसलिए आप लोगों को ये पोयम जो है आपके एक्जाम में भी help करेगी ये पोयम बहुत ही easy language में लिखी हुई है आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगी देखिए शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीजे समझाना चाहूँगा जैसे कि इस पोयम के starting में हम लोगों से एक question पूछा जाता है कि what is the difference between a house and a home पहले आप इस पोयम को पढ़ने से पहले ये question खुद से पूछिए कि एक house में और एक home में क्या difference होता है क्या आपको पता है अगर आपको नहीं पता तो इस पोयम को पढ़ने के बाद आपको क्या पता चलेगा क्या वो सही में new था वो मुझे आप comment करके बताईगा कि अभी तक इस तरह का difference आप लोगों को नहीं पता था ठीक है अगर आप लोगों को ये पता है ये नहीं पता है वो बात रही अलग की लेकिन जो भी आपके साथ बैठा हुआ है discuss it with your partner जो भी आपके साथ बैठा हुआ है जो भी इर्द गिर्द है उससे पूछो कि एक house में और एक home में क्या फ़र्ग होता है then read the poem अगर दोनों में से कोई भी इस आंसर को नहीं दे पाता है सही तो आप लोगों को ये poem पढ़नी चाहिए उसके बाद आप लोगों को सही से पता चल जाएगा कि एक house में और एक home में क्या difference होता है पहले मैं आप लोगों को image के माध्यम से बता देता हूँ कि एक house जो होता है वो क्या होता है देखिए एक house जो होता है वो एक मकान होता है मकान मतलब की जिसमें कोई family नहीं रहती है जो सिर्फ एक structure होता है किसी house का एक structure होता है जिसमें लकड़ी के मान लीजे दरवाजे बने हैं विंडो जो है वो सीजे की बनी है इट से ये घर बना हुआ है पूरा का पूरा और यहाँ पर एक चिमनी भी आप लोग को देखने के लिए मिलती है जो भी थंडे देश होते हैं वहाँ पर लोग ये चिमनी जरूर लगाते हैं अपने घरों के ऊपर क्यों? क्योंकि उससे उनके घरों का धुआ निकलता है जैसे ही सरदी के मोसम पढ़ते हैं तो वहाँ पर वो लोग अपने घर में ही आग जला लेते हैं जिससे उनका धुआ इस चिमनी के थुरू बाहर निकल जाता है तो हाउस उसे कहते हैं जिसके अंदर कोई भी फैमली नहीं रहती अब बात करते हैं होम की होम के अंदर इस्ट्रेक्चर जो होता है बिल्डिंग मैटेरियल दो सारा लगा हुआ होता है लेकिन उसके अंदर हमें एक फैमली दिखाई देती है जिसमें सबसे बुज़ूर्ग लोग जैसे की दादा जी दादी जी जैसे यहां पर आप लोगों की पिक्चर में है या फिर मम्मी पापा जो है वो भी देखने के लिए मिलते हैं भाया बहन यह सब चीज देखने के लिए हमें एक हॉम के अंदर मिलती है मतलब जहां पर हमारे फैमली मैंबर भी रहते हो उसे हम हॉम कहते हैं जो इक दूसरे की कदर करते हैं हाउस के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता वहाँ पर सिर्फ एक खाली मकान बना हुआ होता है जिसके इर्द-गिर्द कोई भी नहीं रहता है कोई भी लोग उसके अंदर नहीं रहते हैं तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो हाँस है वो किस तरह का है कि क्या पोयम के अंदर हमें हाँस की खोवी बताई गई है What is a house देखिए सबसे पहले पूछा गया है कोच्चन की एक हाँस क्या होता है It is brick and stone and wood that's hard, some window glass and perhaps a yard, its elves and chimneys and tile floors, and stuku and roof and lots of doors देखिए एक house के अंदर हमें क्या देखने के लिए मिलता है कि ये किस चीज का बना होगा ये brick का बना होगा मतलब इटो का बना होगा या फिर stone यानी पत्थर का बना होगा इसके अंदर एक hard लकडी का इस्तिमाल किया गया होगा जैसे कि हम लोगों के घर में आजकल दरवाज बनाने के लिए plywood का इस्तिमाल करते हैं उस तरह की hard लकडी का इस्तिमाल घरों में किया जाता है and some window glass और जो window होती है उन पे window glass आप लोग देखते होंगे आपके घरों में भी होंगी उस तरह की windows का इस्तिमाल किया जाता है and perhaps a yard जरूरी नहीं है कि एक घर में हमेशा एक house मे हमेशा yard हो लेकिन बहुत से घरों में आपने एक yard देखा होगा yard किस चीज़ को बोलते हैं जहां पे घर के बाहर एक छोटा सा एक मतलब हरियाली सी जहां पर हम लोग पोधे वगयरा बो देते हैं या थोड़ी वहुत घास वहां बो देते हैं ताकि हम उसमें घूम सके इस Alps and Chimneys and Tile Floor वहां पर हम लोगों क्या देखने के लिए मिलता है घर के बोपर चिमनीज देखने के लिए मिलती हैं या फिर उसके जो floor है फर्स हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं टाइल्स के बने होते हैं एंड इस्टूकू and Roof and Lots of Doors वहां पर हमें बहुत सारे Doors देखन पर देखा होगा जो molding चड़ा देते हैं पलास्टर चड़ा देते हैं ऐसी सारी चीज़ देखने के लिए वहाँ पर हमें मिलती है किसके अंदर एक house के अंदर देखने के लिए चीज़े मिलती है क्या नहीं मिलता वहाँ पर family members नहीं मिलते अब यही difference है कि house के अंदर तो हमें family member नहीं मिलते लेकिन home के अंदर हमें family member मिलते हैं, what is a home, home क्या है यहां पर आपको बताया कि एक home क्या है, it is loving and family and doing for others, its brothers and sisters and fathers and mothers, it is unselfish act and kindly sharing and showing your loved ones you are always caring, देखें यहां पर बताया गया है कि एक home क्या होता है उसके अंदर एक family होती है, जो बहुत प्यार से वहां पर रहती है, और वो एक दूसरी के लिए कोई भी काम करने में सोचते नहीं है, family जो रहती है वो एक दूसरे का काम करने में बिलकुल भी नहीं सोचते, it's all about brothers and sisters, वहां पर क्या होते हैं कि brothers and sisters हमें देखने के लिए मिलते हैं family members में और भी लोग हैं जैसे कि fathers and mothers वहां पर होते हैं, brothers and sister के अलावा father and mother होते हैं, उनके अलावा दादा दादी जी होते हैं, मतलब family member में कितने भी लोग आप add कर लिजे, it is unselfish act, और कोई भी काम हम उन लोगों के लिए किसे करते हैं, उसके पीछे जब हम कोई भी काम अपने family members के लिए करते हैं, तो कोई भी selfishness हमारी वहां पर नहीं छुपी होती and kindly sharing, और हम लोग बिना सोचे समझे कोई भी चीज अपने family members के साथ share कर देते हैं, चाहे वो हमारे emotions हो, और या फिर कोई चीज हो, जो हमारे पास extra है वो हम अपने family members के साथ बिना सोचे समझे, share कर लेते हैं and showing your loved ones you are always caring, और आप उन सभी लोगों के लिए बड़ा अपना प्यार जताते हो, जिनको आप हमेशा care करते हो मतलब simple words में आप लोगों को बता देता हूँ कि घर का जो structure होता है, धांचा होता है उसको हम house कहते हैं और जिसके अंदर family होती है उसको हम home कहते हैं I hope ये poem आप लोगों को समय में आई है मिलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए जैहिंद